Hello friends, welcome to Solar Gyan and RE News channel. Floating solar photovoltaic की सीरीज में ये मेरा लास्ट वीडियो है, पार्ट फाइव, जो कि प्रोजेक्ट कॉस्ट के ऊपर है ये। और मैं आपको फिर से यहाँ पर रिपीट कर दूँ कि ये जो भी Floating Solar का वीडियो जो मैंने बनाया है, ये basically the the Energy and Research Institute TERI उसने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी, Floating Solar Photovoltaic और third pillar to the solar PV sector. तो ये जितने सारे Floating Solar के मेरे वीडियोज हैं ये इसी रिपोर्ट के बेसिस पे हैं और मेरा अपना खुद का भी कुछ रिसर्च है इसमें। तो आज का भी जो ये वीडियो है बेसिकली प्रोजेक्ट कॉस्ट पर, ये भी इसी रिपोर्ट के बेसिस पे लिया गया है और एक कुछ पार्ट मेरा अपना खुद का भी एनालिसिस, खुद का भी रिसर्च है। आ, जैसा कि ये लास्ट वीडियो है, इससे मेरे जो चार वीडियो हैं, जो चार पार्ट हैं, वो basically what is the floating solar, advantages और चैलेंजेस क्या होते हैं Floating Solar पर, पार्ट टू था मेरा। और पार्ट जो थ्री था मेरा basically floating solar in India, मतलब India के पर्सपेक्टिव में था कि India में Floating Solar का क्या स्कोप है, क्या पोटेंशियल है, प्लस कौन कौन से प्रोजेक्ट्स लग चुके हैं, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स अंडर टेंडरिंग स्टेज में हैं, कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आ सकते हैं। तो स्पेसिफिकली बेसिकली वो India के बेसिस पे था। और जो पार्ट फोर था वो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट डिजाइन के बेसिस पे था। और ये जो लास्ट वीडियो है आज प्रोजेक्ट कॉस्ट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे, Floating Solar को लगाने में क्या प्रोजेक्ट कॉस्ट होते हैं और इंटरनेशनली और नेशनली क्या कॉस्ट कंपैरिजन है। ये आप देख रहे हैं Floating Solar जस्ट एक अंडरस्टैंडिंग के लिए दो पिक्चर इसमें दिया हुआ है। फर्स्ट पिक्चर में Floating Solar कैसा होता है ये उसके समझने के लिए, और पिक्चर टू जो है बेसिकली एक रिप्रेजेंटेशन है Floating Solar का। तो पिक्चर टू में आप देख रहे हैं बेसिकली जो सोलर पीवी पैनल्स हैं वो फ्लोटर्स या पेंटून्स पर उसके ऊपर रखे गए हैं, और जो फ्लोटर्स है उसको हम लोग एंकरिंग और मूरिंग लाइंस के थ्रू सपोर्ट करते हैं। जो सोलर पीवी पैनल्स हैं ये बेसिकली डीसी करंट जनरेट करता है, तो वहाँ से हम कलेक्ट करके कंबाइनर बॉक्स में ला रहे हैं, फिर कंबाइनर बॉक्स से हम इन्वर्टर में ले जाते हैं जिसको डीसी से एसी में कन्वर्ट करते हैं, फिर इन्वर्टर से हम फिर ग्रिड में फीड करते हैं। तो जैसे एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है Floating Solar कैसे वर्क करता है। अब हम आते हैं एक्चुअली कॉस्ट पे आते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जो Floating Solar Photovoltaic है बेसिकली अब इसके प्रोजेक्ट्स लगने शुरू हुए हैं। वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा इसके प्रोजेक्ट्स नहीं लगे हैं, कुछ ही कंट्रीज़ में हैं जो मेजॉरिटी जैसे चाइना है, प्रोजेक्ट्स लगे हैं। इसलिए Floating Solar Photovoltaic के रिस्पेक्ट में पब्लिक डोमेन में इसके प्रोजेक्ट कॉस्ट और ऑपरेशन और मेंटेनेंस की कॉस्ट बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट इसका डेटा अवेलेबल नहीं है। इसलिए ये जो टेरी ने जो ये रिपोर्ट जो दी है कॉस्ट वाइज कंपोनेंट का कंट्री वाइज प्रोजेक्ट वाइज जो दिया इस टेबल में अभी डिस्कस करेंगे इस पर। तो ये एक जस्ट एक इंडिकेटिव डेटा है और ये Floating Solar technology का बहुत जनरलाइज कॉस्ट नहीं है।
और सेकेंड चीज़ इसमें ये है कि जो प्रोजेक्ट्स लग चुके हैं तो उनका ऑपरेशन मेंटेनेंस की क्या कॉस्ट आ रही है वो भी पब्लिकली बहुत अवेलेबल डेटा नहीं है, तो इसलिए ऑपरेशन और मेंटेनेंस कॉस्ट की इसमें बात नहीं की गई है। इसमें केवल इन्वेस्टमेंट कॉस्ट, जो प्रोजेक्ट लगाने में जो इन्वेस्टमेंट कॉस्ट लगता है, अभी केवल उसी की बात की गई है। और इस जो डेटा में जो ये दिखाया हुआ है अदर कंट्रीज़ के, तो इसमें कुछ रेफरेंसेस भी लिए हुए हैं, एजम्पशंस भी लिए हुए हैं। वो एजम्पशंस क्या है बेसिकली, जैसे कन्वर्जन रेट लिया हुआ है, जैसे यूएस डॉलर से रुपीज़ में जो कन्वर्ट किया, क्योंकि हम सारा ये जो डेटा हम रुपीज़ पर वाट पीक में हम बात कर रहे हैं, जो डेटा दिया हुआ है पर वाट पीक में डेटा दिया हुआ है, इसलिए इसमें कन्वर्जन रेट लिया हुआ है। जैसे फॉर एग्जांपल 2014 में वन यूएस डॉलर का जो रेट कन्वर्जन रेट इसमें जो लिया हुआ है कैलकुलेट करने में 62.33 लिया हुआ है। 2017 में एक यूएस डॉलर का जो है इसमें जो रेट लिया हुआ कन्वर्जन रेट 67.79 है। 2018 में जो है वन यूएस डॉलर का जो रेट है बेसिकली 70.09 इसमें कन्वर्जन रेट लिया हुआ है। और जो जनरेशन डेटा का हम बात करते हैं तो इंडियन India के पर्सपेक्टिव में इसमें one megawatt peak, one megawatt हम पीक की बात कर रहे हैं, वन मेगावाट पीक का जो Floating Solar है वो जनरली जो जनरेट कर रहा है वन पॉइंट फाइव से one point six five million units जो है टिपिकल इंडियन कंडीशंस में जनरेट होता है। तो ये, ये वाला डेटा लिया हुआ है इसमें। अब इसमें जो बात किया हुआ जो, जो प्रोजेक्ट जो इन्वेस्टमेंट कॉस्ट है एक प्रोजेक्ट लगाने में क्या है, तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जो फर्स्ट नंबर पे यूके यूनाइटेड किंगडम में पॉइंट टू मेगावाट पीक मतलब 200 किलोवाट का शीप लैंड्स में 2014 में उन्होंने प्रोजेक्ट लगाया था, जिसमें जो कैलकुलेट जो, जो कॉस्ट निकल के आई थी ये टेंटेटिव कॉस्ट है seventy one point zero six rupees पर वाट पीक। अगर हम इसको मेगावाट पीक में कन्वर्ट करते हैं तो सेवन करोड़ पर मेगावाट पीक निकल के आएगा। जापान में टू मेगावाट पीक का जो है सीरो ई सी सेगा 2015 में जो लगा है, यहाँ पर प्रोजेक्ट कॉस्ट इसकी ज़्यादा ही आ रही है one ninety six point four seven rupees पर वाट पीक। अगर इसको हम लोग मेगावाट टर्म से बात करते हैं तो 19.6 करोड़ पर मेगावाट पीक में आएगा। और पुर्तगाल में पॉइंट टू मेगावाट पीक मतलब 200 किलोवाट का जो है ई डी एस हाइड्रो पर लगा है 2016 में, ये one fifty three point five two rupees पर वाट पीक मतलब 15.3 करोड़ पर मेगावाट पीक। चाइना में जो लगा है 20 मेगावाट पीक, अभी Floating Solar में जो बड़े प्रोजेक्ट्स लगे हैं बेसिकली चाइना में लगे हैं, 150 मेगावाट पीक तक के भी प्रोजेक्ट लगे हैं वहाँ पर। तो 2016 में 20 मेगावाट पीक का लगा है, आनवी जी आई पर लगा है। इसका जो इन्वेस्टमेंट जो था 9.8 करोड़ पर मेगावाट पीक के आसपास आ रहा है। अब India में जो है 2 मेगावाट का विशाखापट्टनम 2016 में, तो ये जो लगता है बेसिकली टेंडर्ड कॉस्ट है ये, ये एग्जैक्ट प्रोजेक्ट कॉस्ट तो नहीं क्योंकि इसके बाद में और भी प्रोजेक्ट्स लगे हैं। तो India में अभी एज ऑन डेट जो लगा है, जो जो लगा दो तीन बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स ही लगे हैं, जिसमें दो मेगावाट का लगा है आपका एपी में, आंध्र प्रदेश में। तो इसका 2016 में जो रेट निकल के आया था 5.4 करोड़ पर मेगावाट पीक। जापान में देखें, जापान की कॉस्ट ज़्यादा है वहाँ पे। जापान में जो है 2.4 मेगावाट पीक और 1.5 मेगावाट पीक का जो प्रोजेक्ट लगा 2017 में, उनकी जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है वो 19.8 करोड़ पर मेगावाट पीक है। और फिर हम फर्दर आते जाते हैं तो India में थ्री मेगावाट का विशाखापट्टनम में जो 2017 में टेंडर निकला था उसमें जो कॉस्ट निकल के आई थी 4.9 करोड़ पर मेगावाट पीक। वैसे ही फोर मेगावाट तिरुपति 2018 में 8.2 करोड़ पर मेगावाट पीक। जापान में 13.7 मेगावाट पीक का यामाकुरा डैम पर जो लगा 2018 का उसमें 6.7 करोड़ पर मेगावाट पीक। ये वैल्यू घटती जा रही है। और अगर हम लोग कॉस्ट कॉम्पिटिटिव की बात करते हैं तो India में जो कॉस्ट निकल के आई है वर्ल्ड वाइड सब सबसे काफ़ी कम कॉस्ट निकल के आई है। और India के लिए एक अलग से टेबल है जो हम आगे नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। ये बेसिकली जो India India वाला डेटा है इसमें, और जो टेरी ने जो एनालिसिस जो डेटा जो दिया है, जो रेट दिया है बेसिकली जो पब्लिक डोमेन में जो डेटा अवेलेबल था उसी पे टेरी ने एनालिसिस करके ये रिपोर्ट ये चार्ट बनाया हुआ है, जिसमें कि India का जो टू मेगावाट विशाखापट्टनम 2016 में जो टेंडर हुआ था उसका 5.4 करोड़ पर मेगावाट पीक। इसी तरीके से केरला में 2017 में इसको ये जो ये जो प्रोजेक्ट है basically Kerala state electricity board ने लगाया था 500 किलोवाट पीक का, जो उस समय तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था। आ, उसकी जो प्रोजेक्ट कॉस्ट है बेसिकली 192.52 रुपीज़ पर वाट पीक। अगर इसको मेगावाट पीक में हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो 19.2 करोड़ पर मेगावाट पीक क्या आएगा। फिर नेक्स्ट 2017 का India का थ्री मेगावाट विशाखापट्टनम का था 4.9 करोड़। और कॉस्ट हम लोग देख रहे हैं दिन India का अगर टेबल आप चार्ट देखिए तो कॉस्ट जो है कम होती जा रही है। और जो रिसेंट जो टेंडर जो तीन चार हुए हैं इसमें जो कॉस्ट हम देख रहे हैं 45 परसेंट तक डिक्रीज हुई है इन्वेस्टमेंट कॉस्ट। और लेटेस्ट अब देखिए India का जो इसमें दिया हुआ है टेरी के रिपोर्ट के हम पर्सपेक्टिव में अगर हम बात करें तो 70 मेगावाट का कायाकुलम फेज टू मैं 2018 में निकाला था टेंडर एनटीपीसी ने। ये बेसिकली जो लास्ट दो वाले जो प्रोजेक्ट हैं कायाकुलम में 22 मेगावाट पीक के और 70 मेगावाट पीक 70 मेगावाट के कायाकुलम फेज टू में, इसमें जो कॉस्ट निकल के आई है फेज वन में 3.9 करोड़ पर मेगावाट पीक और फेज टू में 3.5 फाइव करोड़ पर मेगावाट पीक। तो ये जो कॉस्ट है मुझे लगता है कि वर्ल्ड में का सबसे कॉम्पिटिटिव कॉस्ट है। और इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अगर India पर्सपेक्टिव में अगर हम बात करते हैं कॉस्ट इतनी ज़्यादा डिक्रीज क्यों हो गई floatingsolar के, तो बहुत सारे फैक्टर हैं। कुछ फैक्टर्स इस रिपोर्ट में डिस्कस किया हुआ है। एक तो ये है कि जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, क्योंकि ये नई टेक्नोलॉजी थी और फ्लोटर्स जो थे इनिशियल में बहुत सारे रिसर्च नहीं हो पाते हैं, जस्ट एक लग लग जाता है। एक्सपीरियंस मिलने के बाद जो अब जो रेट्स निकल के आ रहे हैं फ्लोटर्स के, वो कॉस्ट काफ़ी डिक्रीज हुई है। उसके बहुत सारे रीज़न है। एक तो ये कि जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गई है और मटेरियल कॉस्ट भी कम हुई है और फ्लोटर्स की जो थिकनेस है इनिशियल समझ में नहीं आता कि हमें कितनी थिकनेस रखी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आर तो इसमें हुआ नहीं था। तो उसका एक है कि थिकनेस भी कितनी हो सकती है पैनल्स को और जो एक्सेसरीज जो इसके इक्विपमेंट्स हैं बैलेंस ऑफ सिस्टम जो इक्विपमेंट्स है उसको होल्ड करने के लिए और लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी करने के लिए तो, तो उन्होंने पाया कि इसकी थिकनेस को और कम किया जा सकता है। तो फ्लोटर्स की थिकनेस भी कम की गई है। प्लस जो यहाँ पर जो मॉडल है India में जो मॉडल है बेसिकली अदर कंट्रीज़ की अगर हम लोग बात करते हैं तो वहाँ पर मैक्सिमम जो प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं Floating Solar में फीड इन टैरिफ रूट में लगते हैं। फीड इन टैरिफ में ये होता है कि गवर्नमेंट ऑलरेडी जो रेट है वह या वहाँ का जो रेगुलेटर है रेट फिक्स कर देता है, उस रेट पर डेवलपर जो है प्रोजेक्ट्स लगाता है, उसको इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ मिल जाती है। बट India में ऐसा नहीं है। India पर दो टाइप से टेंडर होते हैं, या तो टैरिफ बेस्ड बिडिंग होती है, सीधे आपको टैरिफ कोट करते हैं, जो डेवलपर होता है टैरिफ कोट करता है कि इस रेट में मैं इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करूँगा और उसका जो भी है, और उसमें जनरेशन फिक्स होता है कि आपको इतना मिनिमम सी या मैक्सिमम सी इस रेट में आपको जनरेट करना पड़ेगा, तो आप प्रोजेक्ट लगाइए, तो उसमें रेट डिस्क्लोज नहीं होता है। आ, कुछ पब्लिक सेक्टर कंपनियां ऐसी होती हैं क्योंकि वो डायरेक्ट ऐसे तो नॉमिनेशन बेसिस पर नहीं कर सकते, तो वो ईपीसी के टेंडर्स निकालती हैं, जैसे एनटीपीसी, एनएचपीसी, इस टाइप के जो प्रोजेक्ट्स हैं तो वो ईपीसी मोड्स में टेंडर्स निकालते हैं, तो उसकी प्रोजेक्ट कॉस्ट निकल के आ जाती है, एक आइडिया निकल जाता है इसमें। तो कहने का मतलब ये है कि जो बिडिंग, मतलब दोनों जो रूट है, दोनों रूट में बिडिंग्स होना ही होना है। तो एक एग्रेसिव बिडिंग भी एक बहुत बड़ा रीज़न है India में रेट कम आने का। और उसका ये है कि डेवलपर्स भी जो हैं वो काफ़ी इंटरेस्टेड है क्योंकि नई टेक्नोलॉजी है और आने वाले टाइम में उनको ये लग रहा है कि Floating Solar काफ़ी प्रोजेक्ट्स आ सकता है। और एक एक्सपीरियंस लेने वाली बात है कि अगर यहाँ पर प्रोजेक्ट्स लग सकता है, नए टेंडर्स अगर आते हैं तो इसलिए एक वो एक एग्रेसिव बिडिंग भी है। और अगर हम लोग कॉस्ट की बात करते हैं तो कॉस्ट जो चूँकि ये प्रोजेक्ट कॉस्ट पर डिपेंड है, हम ये जो वीडियो है बेसिकली प्रोजेक्ट कॉस्ट की हम बात कर रहे हैं, तो कॉस्ट भी बहुत सारे फैक्टर्स पर वेरी करता है। अगर कोई डेवलपर रेट कोट करता है Floating Solar फोटोवोल्टिक लगाने के लिए, सेट करने के लिए, तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। एक तो प्रोजेक्ट की लोकेशन कहाँ पे है, ऊपर से सेकंड जो डेप्थ ऑफ वाटर बॉडी, जिस वाटर बॉडीज़ पे हम लोग प्रोजेक्ट लगा रहे हैं उसकी डेप्थ कितनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि एंकरिंग और मूरिंग जो सिस्टम है फ्लोटर्स को सपोर्ट करने के लिए, तो वो भी एक फैक्टर है। प्लस बहुत सारी स्टडीज़ करने पड़ते हैं इसमें। हमने इससे मेरे पहले वाले वीडियो जो वीडियो फोर है उसमें हमने इसमें काफ़ी डेप्थ में डिस्कशन किया है। वाटर लेवल वेरिएशन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, water level variation. Site conditions क्या है बेसिकली, वहाँ पर क्या विंड स्पीड है और क्या डायरेक्शन है। सोलर इरेडिएशन क्या है, अगर सोलर इरेडिएशन वहाँ पर बहुत ही अच्छा है तो ऑब्वियसली सोलर ज़्यादा जनरेट होगा। एम्बियंट टेम्परेचर क्या है, ह्यूमिडिटी लेवल क्या क्या कंडीशन है, और size of the plant, size of the plant से ये है कि प्रोजेक्ट कैपेसिटी कितनी है आपकी, टू मेगावाट का प्रोजेक्ट है या ट्वेंटी मेगावाट का प्रोजेक्ट है या टू हंड्रेड मेगावाट का प्रोजेक्ट है। तो कैपेसिटी बढ़ती है तो कॉस्ट भी काफ़ी कॉम्पिटिटिव होता है।
तो ये सारे पैरामीटर हैं जो डेवलपर अगर रेट कोट करता है ईपीसी में या टैरिफ में, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। ये कॉस्ट का ब्रेकअप दिया हुआ है, ये टेरी रिपोर्ट के हिसाब से मेरा अपना, मैं इससे नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा, मेरा अपना खुद का भी एनालिसिस है, रिसर्च है, इसमें क्या है। तो टेरी के एनालिसिस पे ये पब्लिकली जो डोमेन में डेटा अवेलेबल है टेरी ने उस बेसिस पे बताया हुआ है ये। तो आप इसमें देख सकते हैं कि जो टोटल अगर कॉस्ट है तो इसमें चार पांच पैरामीटर्स को लिया हुआ है, floating platform, anchoring and mooring system, installation, modules, inverter, cabling and BOS। तो अभी भी जो डोमिनेंट जो कॉस्ट है बेसिकली मॉड्यूल्स की है, जो ये एंटिसिपेट किया है कि 35 टू 40 परसेंट जो कॉस्ट होती है प्रोजेक्ट कॉस्ट लगाने में वो मॉड्यूल्स का आता है। और सेकंड नंबर पे इसमें फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म का बताया हुआ है twenty eight to thirty five percent तक जो प्रोजेक्ट कॉस्ट का जो twenty eight thirty five percent है वो फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म पे है। और नेक्स्ट है इसमें केबलिंग और इन्वर्टर्स जो है, जो एट, जिसमें इन्वर्टर्स का एट टू ट्वेल्व परसेंट दिया हुआ है और केबलिंग का टेन टू ट्वेल्व परसेंट दिया हुआ है। अदर बैलेंस ऑफ सिस्टम जो है फोर परसेंट का कंपोनेंट में दिया हुआ है और एंकरिंग और मूरिंग सिस्टम टू परसेंट है। तो ये कॉस्ट कंपोनेंट है बेसिकली। और अगर हम लोग इसमें देखते हैं, अगर ground mounted solar PV system से अगर हम लोग कंपेयर करें इसको, तो जो मेजर जो डिफरेंस आएगा बेसिकली यहाँ पर फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म की हम बात करते हैं तो वहाँ पर मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर जो लगता है, जो बेसिक डिफरेंस है, और सारे जो कंपोनेंट है वो लगभग सेम है। इन्वर्टर लगना ही लगना है, सोलर पीवी पैनल्स लगने ही लगने हैं, केबल्स लगने ही लगने हैं, तो ये सब कॉस्ट तो सेम सेम ही है। बस डिफरेंस बेसिकली फ्लोटिंग प्लेटफॉर्म और एंकरिंग मूरिंग सिस्टम है। अगर दोनों को कंबाइन कर दें तो thirty to thirty seven percent तक ये कॉस्ट हो जाती है। और वहाँ पर जो मॉड्यूल मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर जो लगता है, तो जो डिफरेंस जो आता है कॉस्ट का जो floatingsolar में, ये इसी दो कंपोनेंट के डिफरेंस की वजह से ही आता है। और यहाँ पर बताया हुआ है कि आज जो इसमें जो है थर्टी एट परसेंट तक जो है जो फ्लोटिंग और मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर के, सॉरी फ्लोटिंग और एंकरिंग और मूरिंग सिस्टम जो है थर्टी एट परसेंट तक ओवरऑल कॉस्ट है। ये नेक्स्ट देख रहे हैं, इसमें मैंने मेरा अपना खुद का भी रिसर्च है, जो पब्लिकली अवेलेबल डेटा है उससे मैंने कोशिश की है निकालने के लिए। तो ये मैंने एक्चुअली टेबल टेबुलर फॉर्म में कंपेयर करने की कोशिश किया है कि क्या कॉस्ट आ सक, क्या कॉस्ट है बेसिकली ग्राउंड माउंटेड और फ्लोटिंग में क्या डिफरेंस है। तो देखिए सोलर पीवी पैनल, तो मैंने यहाँ पर एक बी सी डी इम्पैक्ट कर लिया, क्योंकि अभी आज का डेट मैं जुलाई में ये वीडियो बना रहा हूँ, और अगर मैं प्रोजेक्ट की बात करता हूँ आज की डेट में अगर कोई प्रोजेक्ट आता है, कोई बिडिंग्स होती है, तो इसका इम्पैक्ट बी सी डी पर, जो प्रोजेक्ट पर बी सी डी का इम्पैक्ट आएगा। और बी सी डी जो है बेसिक कस्टम ड्यूटी फर्स्ट अप्रैल 2022 से एप्लीकेबल हो जाएगा, जिसमें कि सोलर पीवी पैनल्स पर फोर्टी फाइव फोर्टी परसेंट है और सेल्स पर ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो उस इम्पैक्ट को लेने के बाद ये सोलर पीवी का मैंने रेट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो वन पॉइंट एट से दो करोड़ के आसपास इसमें जो प्रोजेक्ट कॉस्ट आएगा सोलर पीवी पैनल्स का। और अगर सोलर पीवी पैनल्स की बात करते हैं तो floating solar ground mounted basically दोनों पे सेम ही आएगा, क्योंकि पैनल्स तो पैनल्स ही है। बैलेंस ऑफ सिस्टम में मैंने सारा ले रखा आपका, जो उसमें जो इससे पहले वाले स्लाइड में मैंने दिखाया था आपको इन्वर्टर और केबलिंग और वो जो कॉस्ट था, तो सारा सिस्टम मैंने बैलेंस ऑफ सिस्टम में ले रखा है, जो कि 45 लैक्स पर मेगावाट पीक के अप्रॉक्सीमेटली कॉस्ट है, और FLOATING SOLAR में 40 लैक्स पर मेगावाट पीक के हिसाब से, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर जो कि केवल ग्राउंड माउंटेड में लगेगा, FLOATING SOLAR में नहीं लगेगा, तो मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर की जो कॉस्ट है पर मेगावाट पीक यहाँ पर मैंने 45 लैक्स ले रखी है। और फ्लोटिंग स्ट्रक्चर, ये FLOATING SOLAR में ये 100 लाख पर मेगावाट मतलब 1 करोड़ पर मेगावाट पीक के हिसाब से ले रखी है। और ये कॉस्ट वेरी कर सकती है, ये फिक्स कॉस्ट नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं फ्लोटिंग स्ट्रक्चर लगाने में। आ, ये 80 लाख से 120 लैक्स पर मेगावाट पीक तक वेरी कर सकते हैं। हाँ, उसका रीज़न ये है कि ये जो कॉस्ट है बेसिकली जो 100 लैक्स मतलब 1 करोड़ पर मेगावाट लिया है, ये डेटा बेसिकली मैंने क्लोज्ड रिजर्वायर के लिए लिया हुआ है। और अगर डैम रिजर्वायर्स में जाते हैं, मतलब ऐसे वाटर बॉडीज़ में जाते हैं जिसमें वाटर लेवल का वेरिएशन काफ़ी बढ़ सकता है, प्लस वहाँ पर विंड स्पीड ज़्यादा है, और भी जो वाटर बॉडीज़ का जो बॉटम लेवल है वहाँ पर किस टाइप का स्ट्रक्चर है जिसके मूरिंग सिस्टम जो है, एंकरिंग और मूरिंग सिस्टम चेंज हो सकता है, तो उसकी वजह से ये सब कॉस्ट वेरी कर सकती है। तो ये जो कॉस्ट है बेसिकली ये मैंने क्लोज रिजर्वायर्स के लिए ले रखा है, तो इसलिए 1 करोड़ पर मेगावाट है। ये कॉस्ट इससे ऊपर भी हो सकती है, depends on the water bodies. Other miscellaneous cost में मैंने 15 लैक्स दोनों में ले रखा है। तो पर मेगावाट पीक की अगर हम लोग बात करते हैं टोटल कॉस्ट की, तो ग्राउंड माउंटेड में 285 टू 295 लैक्स पर मेगावाट पीक आ रहा है, और FLOATING SOLAR में 335 टू 355 मेगावाट पीक आ रहा है। तो करीब करीब 15 टू 20% जो कॉस्ट है ये वेरी कर रही है FLOATING SOLAR में। और नीचे मैंने बताया भी आपको कि फ्लोटिंग सिस्टम कॉस्ट और 15 टू 20% मतलब around higher than ground mounted projects. The above figure of FSPV is taken of the closed reservoir, जो कि अभी मैंने बताया आपको। Difference would be more higher for dam reservoirs. अगर डैम की जो रिजर्वायर्स बात करते हैं तो उसमें जो वाटर लेवल है बेसिकली वो वेरी करता है और उसकी डेप्थ भी ज़्यादा होती है। और एंकरिंग और मूरिंग सिस्टम भी जो होता है, वाटर बॉडीज़ कहाँ पर किस, कौन से वाटर बॉडीज़ में लगा रहे हैं उस पर भी फैक्टर्स, उस पर भी फैक्टर फ़र्क पड़ता है। तो ये बेसिकली एक कॉस्ट कंपैरिजन है और इसको मैंने चार्ट के रूप में भी दिखाया हुआ है आपको। जो ग्राउंड माउंटेड की बात करते हैं, जो टोटल कंपोनेंट कॉस्ट है उसमें जो सोलर पीवी मॉड्यूल्स है 65% के कॉस्ट जो इसमें सोलर पीवी पैनल्स का है, और मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर 15% का कॉस्ट आ रहा है, बैलेंस ऑफ सिस्टम 15% है, अदर मिसलेनियस 5%। और अगर FLOATING SOLAR की हम लोग बात करते हैं तो जो मॉड्यूल, जो मॉड्यूल की कॉस्ट है 55% है। ये इसलिए कम है कि टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट में अदर कंपोनेंट्स आ गए, फ्लोटिंग की कॉस्ट बढ़ गई, इसलिए 55% हो गया। बट अगर एग्जैक्ट टर्म्स में बात करें, एब्सोल्यूट टर्म्स में बात करें, तो मॉड्यूल की जो कॉस्ट है दोनों में सेम है।
सेकेंड इसमें फ्लोटिंग स्ट्रक्चर का 29 परसेंट है और बैलेंस ऑफ सिस्टम में 12 परसेंट है, अदर मिसलेनियस आइटम में 4 परसेंट है। आ, ये एक मैंने एग्जांपल लिया हुआ है। आ, India में जो अब तक का Floating Solar में जो सबसे बड़ा टेंडर हुआ है वो 150 मेगावाट का आ, टेंडर हुआ था, आ, जिसमें सेकी ने आरएफएस निकाला था, solar energy corporation of India, ministry of new and renewable energy के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में ऑर्गेनाइजेशन है, central public sector undertaking SECI, जो कि सोलर और रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में के लिए स्पेशली बनाए हुआ है। तो सेकी ने एक टेंडर निकाला था सितंबर 2018 में 150 मेगावाट के लिए रिहंद डैम, जो कि गोविंद वल्लभ पंत सागर रिजर्वायर के नाम से जानते हैं, जो यूपी के सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, तो वहाँ के लिए टेंडर निकाला था। इसका रिवर्स ऑक्शन हुआ था नवंबर 2018 में हुआ था, जिसमें कि टैरिफ जो निकल के आया था three point two nine per unit जो टैरिफ निकल के आया था। और इसमें दो बीडर्स जो थे, जो दो डेवलपर्स सेलेक्ट हुए थे, रीन्यू पावर 100 मेगावाट, मतलब एक्चुअली 50-50 मेगावाट के तीन कंपोनेंट थे, तो दो कंपोनेंट 100 मेगावाट रिन्यू पावर को मिला था और 50 मेगावाट शापूरजी पलोनजी जो है ये 50 मेगावाट का मिला था। और अगर जो पब्लिकली अवेलेबल डेटा उसके हिसाब से जो कमीशनिंग डेट है फरवरी 2022 है। तो अगर जस्ट मैंने इसलिए दिया है कंपैरिजन करने के लिए कि इसमें जो टैरिफ है, और अगर उस समय के हम टैरिफ की बात करते हैं, क्योंकि जो टेंडर हुआ था आपका रिवर्स ऑक्शन हुआ था नवंबर 2018 में, तो उस समय अगर हम लोग टैरिफ की बात करते हैं तो उस समय टैरिफ हमारा तीन रुपये से कम आ रहा था, लेकिन यहाँ पर 3.29 टैरिफ है। तो एक जस्ट है कि समझाने के लिए कि टैरिफ जो है ग्राउंड माउंटेड जो सोलर प्रोजेक्ट्स हैं उसे ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा ही टैरिफ है। फिर भी ये सही है, एक एक्सपेरिमेंट करना था बड़े प्रोजेक्ट्स में Floating Solar में क्या डिफ़िकल्टी आ सकती है, क्या चैलेंजेस हैं। जब तक प्रोजेक्ट लगेगा नहीं तब तक इंडस्ट्री जब तक आगे आएगी नहीं, फीडबैक मिलेगा नहीं गवर्नमेंट को, ऑर्गेनाइजेशंस को, तो हम तब तक इसमें समझने के लिए नहीं कर सकते हैं कि आगे हम नहीं बढ़ सकते हैं, क्योंकि Floating Solar का अभी काफ़ी बड़ा स्कोप है, बहुत सारे इसके एडवांटेजेस भी हैं। हालाँकि नई टेक्नोलॉजी है, इसके चैलेंजेस भी हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हमें डेटा नहीं पता है क्या कर सकते हैं। फिर भी अगर हम लोग टैरिफ की बात करते हैं तो ये टैरिफ भी बहुत अच्छा है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको एक और बता दूँ कि जो ये जो बिडिंग होती है ये पर यूनिट के लिए होता है कि आप कितने टैरिफ पर कोट करेंगे। इसमें जो डेवलपर होता है, डेवलपर जनरली जो कैपेसिटी होती है डीसी कैपेसिटी जनरली thirty thirty four percent forty percent तक ज़्यादा लगाते हैं, क्योंकि हमारी जो टेंडरिंग होती है वो कैपेसिटी पर नहीं होती है, वो जनरेशन पर होती है। तो एक India में टैरिफ कम आने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि डेवलपर जो है डीसी कैपेसिटी थर्टी फोर्टी परसेंट तक ज़्यादा लगाता है। इससे पहले वाले जो वीडियो था हम उसमें पर मेगावाट कॉस्ट की बात कर रहे थे, तो इसलिए एक जस्ट समझाने के लिए है कि जो पर मेगावाट पीक की बात करते हैं तो उसमें थर्टी थर्टी फोर परसेंट अगर कैपेसिटी ज़्यादा लगेगी तो कॉस्ट उसी हिसाब से बढ़ जाती है।
तो होप दोस्तों मेरा ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करिए। Thank you, जय हिंद।